इसे बीच एक बड़ी खबर मिल रखी है उत्ते प्रदेश की सियासत से दिया है कन्नौस से सांसत बने हैं अकलेश यादा विधान सबा अध्यक्ष को उन्होंने स्टीफा बेजा है नेता प्रतिपक्षी थी है अलाओ दिन अमारे सयोगे फोलाइट पर जोड़ गया है इसे बादिश के दौरान इस बादिश को कंफर्म किया था कि करहल की सीथ छोड़ना है उन्हें नेता पोजिशन का पत्री छोड़ेंगे और दिल्ली की राजनीच करेंगे हाला कि ऑफिशली कल अखलेश यादों वहां से एक बज़े निकले ते इससा देने के मसद से लेकि इसे बीच एक और बड़ी ख़बर अपने दर्शुकों को बता दे अवधेश प्रसाद का MLA पत्से इस्तीफा विधानसभा स्पीकर को इस्तीफा भीज़ा गया है सांसत बरने के बाद विधायक पत्छोड़ दिया फैजाबाद से S.P. के सांसत चुने गए है मिल्कि पूर विधानसभा से चुने गए थे विधायक तो अब मिल्कि पूर सीट पर उप्चुनाव होगा अलाउदीन हमारे साथ जुड़े हुए लगातार अलाउदीन अवधेश प्रसाद ने भी MLA पत्से इस्तीफा दे दिया है मिल्कि पूर में यानि कि फिर से चुनाव होगा उप्चुनाव होगा जी है बिल्कूल अउदेश परसाद जो इलेक्शन अभी जीते थे फैदाबाद लोग सवाथे से उन्होंने भी अपना इस्तीफा अखलेश यादो जी के साथी वहां रिसीप कराया है तो उकली मिला करके चार जो विधायक के समयवारी पार्टी के वो सांसित बने हैं एक तो अकलेश शादो खुद करहल मैंन पूरी से और देश परसाद फैदाबाद की मिल्कि पूर से लाल्जी वर्मा अम बेजकर नगर के तहरी से थे और जियावत रहमान जोसी बुरादा समाजवादी पार्टी मजबूत हुई है ऐसे में एक्टिव मोड में समाजवादी पार्टी भी नज़र आ रहा कि आने वाले लिहास से भी अब उप्चुनाव भी होने हैं और आने वाले विधान सबाद चुनावों के लिहास से भी गुड़ा गड़ित बिठाने के कोशिश अखले शादब कर रहे हैं अजी अब बिल्कुल अब जिस फार्मोले पर चले हैं कल्नीव दखीर ने उनसे जब इंद्रू करा तुने साथ और से बोला कि हम उसी फार्मोले पर चलेंगे यानि पीडिये के फार्मोले पर और उनके जो विधान सबाद की जो तमाम सांसच बने हैं उस्तीफा देके दि यारिया अभी से मुकमल रखें क्योंकि करीब दस नौ तो विधान सवा एक विधान परिश्यद है जिस पर चुना होना है इसके बाद बीजेपी के वनूब बालमिकी हैं अतुल गर्जूई गाजियाबास हैं पूलपूर से परवीर पटेल हैं मीरा पूर से रालोथ की चं अब समाजवादी पार्टी की स्थिती पहले से बेतर हो गई है ऐसे में अब दो और सीटे हो गई है जहां पर उपचुनाव होगा करहल में भी दूबारा से चुनाव होगा मिल्की पूर सीट भी खाली हो गई है देखिए आधरनी अकलेश यादो जी वो आज विदान सभा की अपनी सदस्ता से इस्सिफादे के वो विदान संसद में बनेंगे जहां पे वो गरीब किसान मज़ूर की अपनी पीडिये की जो आवाज है उसको बुलंद करने का काम करेंगे उनके हक के लिए लड़ने का काम करेंगे तो जहां तक बाई-एलेक्शन की बात है कि उत्तर बदेश की बहुत सी सीटों पे बाई-एलेक्शन होने हैं और उन पे जब चुनाव की गोशना होगी तो समाजवदी पाल्टी अपने पीडिये नारे पे जिस नारे पे गोसी का विदान सभा उप चुनाव चीता था लोकसभा का चुनाव चीता है उसी नारे पे उसी योजना से हम आगे बढ़ेंगे अपने पीडिये को मजबूत करते वे ये बाही एलेक्शन भी जीतेंगे आदर्णी अकले शादो जी ने इस्तिफा दिया है आदर्णी अकले शादो जी देश की संसद में जो उत्तर वदेश का प्रतिनिदित करेंगे देश के उन गरीब किसान मज़ूर की बात करेंगे जिनकी हक की आवास पिछले काफी समय से दबाई जा रही भारती जनता पर्टी के शाचन में किसानों के खिलाफ काले कानून लेके आए जा रहे हैं नौजवानों को रोजगार नहीं मिल रहा है बहुत से ऐसे मुद्दें जिन पर चर्चा नहीं हो पाई संसद में अब संसद में विपक्ष मजबूत है आदर्नी अकलेश यादो जी की आवाज संसद में गुंजेगी देश के किसानों मजदूर की आवाज वो संसद में बुलंद होगी उनके हक के लिए लगने की आवाज वो संसद में मजबूत होगी जब समाजवादी पार्टी जनाब रड़ी थी जब अखलेश यादव अफदेश जी के लिए प्रचार प्रसार करने के लिए गये थे तब ही उन्होंने ये भविश्माडी कर दी थी कि आप विधायक नहीं हलाकि वो चौक भी गये थे उन्होंने का आप विधायक में सांसत बनने वाला है यानि कि भविश्माडी साच हुई देखे समाजवादी पार्टी बहुत पहले से इस बात को कह रही थी कि इस बार समाजवादी पार्टी 2004 का जो अपना अधर्शन था उससे आगे निकल जाएगी और वो उनके लिए आदर्णी अखलेश यादू जी ने वह प्रवक्ता आपका फक्रोल असन जी पूरी तरह से आश्वास्त है कि अब दो सीटें जो और खाली हो जाएंगी जहां पर फिर से उप्चुनाव होगा वहाँ पर भी समझवादी पार्टी ही जीत हासिल करेगी क्योंकि लोगसभाद चुनाव में जिस तरह से उनकी स्थित की मजबूत हुई है उसके बाद वो जीत को लेकर और ज्यादा आश्वस्त हो गए हैं अब देखिए आश्वस्त कैसे हैं मुझे तो यहीं समझ में नहीं आ रहा है देखिए यह अपना समाजवादी पार्टी का किस तरह से उनका आपना आकलन है और किस तरह से उनकी जो चलाओ हुआ है लोगता का इसमें भी कहीं न कहीं आपसूस जाहिर कर रही है और यह मैं देख रहा हूं जो जाहे सोसल मेडिया के मध्यम से हो चाहे ऐसे मेडिया के मध्यम से भी ऐसे यह रियक्शन आ रहे हैं तो निश्कीत तोर पर मुझे लग रहा है जो उच्छाव लेकिन मुझे लगता है चाहे क्या फैजाबाद की जनता इस वक निराश है जो नतीजे आए है उससे देखिए सवाल ये है कि वह दोनों ही सीटे समाजवधी पार्टी के पास पहले बिती विदान सबाद और हम लोग सब जीद गए तो भारती जनता पार्टी के मित्र जिस व और आपको तो सबक सिखाएगी अब इस बार की फैजाबाद और आध्या की जनता जिन शब्दों का इस्तिमाल भारती जनता पार्टी के कारकरता हूंने आध्या वासियों के लिए फैजाबाद वासियों के लिए किया है वो पूरी दुनिया देख रही है इसलिए आत्मे चिंतन कीजिए हार के बाद आत्मे चिंतन किया जाता है यह बाशा इस्तिमाल नहीं कि जाता है आत्मे चिंतन की जरूरत हर किसी को है आप सबी का बहुत बरशुक्रिया आप सबी जुड़े वक्त देने के लिए हमारे सयोगी भी जुड़े थे आपका भी बहुत बरशुक कुरिया.